Hello friends, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को टॉप 10 हाई सैलरी देने वाले जॉब्स के बारे में बताने वाला हूँ, जिन जॉब्स को आर्ट्स एंड कॉमर्स का स्टूडेंट करके अपनी लाइफ सेट कर सकता है। अगर कोई साइंस स्ट्रीम का स्टूडेंट इन जॉब्स को करना चाहता है तो दोस्तों वो भी इन जॉब्स को करके अपनी लाइफ सेट कर सकता है। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आर्ट्स एंड कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए top 10 high salary jobs के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों टेंथ नंबर पर है एयर होस्टेस। दोस्तों air hostess arts and commerce की स्ट्रीम के स्टूडेंट्स के लिए एक बेहतरीन जॉब साबित होता है और air hostess girl and boy दोनों भी बन सकते हैं। एयर होस्टेस बनने के लिए आपको ट्वेल्थ के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद एयर होस्टेस ट्रेनिंग का कोर्स करना होता है, जो कि सिक्स मंथ से लेके एक साल का होता है, जिसके अंदर आपको एयर होस्टेस की सारी डिटेल में जानकारी दी जाती है। एयर होस्टेस का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद और दो से तीन साल का एक्सपीरियंस लेने के बाद आपको पर मंथ चालीस हजार रुपीज से लेके सत्तर हजार रुपीज की सैलरी दी जाती है। और एयर होस्टेस कैसे बने इसके बारे में फुल डिटेल्स में मैंने एक वीडियो के अंदर बताया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नाइन्थ नंबर पर है एचआर मैनेजर। दोस्तों आर्ट्स एंड कॉमर्स के बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम होता है कि उन्हें फ्यूचर में एचआर मैनेजर बनना है। और दोस्तों एचआर मैनेजर काफी रिस्पेक्टिव पोस्ट होती है। अगर आपको एचआर मैनेजर बनना है तो उसके लिए आपको बीबीए इन एचआर मैनेजमेंट या फिर ग्रेजुएशन के बाद PG diploma in HR management का कोर्स करना होता है। ये कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद और तीन से पांच साल का एक्सपीरियंस लेने के बाद आपको पर मंथ पचास हजार रुपीज से लेके अस्सी हजार रुपीज की सैलरी बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर मिल जाती है। एचआर मैनेजर कैसे बने इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आठवें नंबर पर है रिटेल मैनेजर। दोस्तों आज सभी लोग सुपरमार्केट से अपना सामान खरीदना चाहते हैं क्योंकि वहां पर स्पेशल ऑफर और बहुत ही बड़े-बड़े डिस्काउंट्स दिए जाते हैं, जिसकी वजह से कई सारे लोग अपने घर का राशन भरने के लिए या फिर कोई भी सामान और कपड़े खरीदने के लिए सुपरमार्केट स्टोर में चले जाते हैं, जिसकी वजह से सुपरमार्केट की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ गई है और सुपरमार्केट स्टोर के अंदर काफी ज्यादा भीड़ भी बढ़ गई है। तो ऐसे में इतने ज्यादा कस्टमर्स को हैंडल करने के लिए और स्टोर को प्रॉपर वे से मैनेज करने के लिए एक रिटेल मैनेजर की जरूरत पड़ जाती है। तो दोस्तों अगर आप आर्ट्स एंड कॉमर्स की स्ट्रीम से पास आउट हो चुके हो तो दोस्तों रिटेल मैनेजर आपके लिए एक बेस्ट करियर ऑप्शन साबित हो सकता है। रिटेल मैनेजर बनने के लिए आपको ग्रेजुएशन के बाद एमबीए इन रिटेल मैनेजमेंट का कोर्स करना पड़ेगा। एक बार आप इस कोर्स को कर लोगे और एक से दो साल का एक्सपीरियंस ले लोगे तो दोस्तों आपको किसी भी बड़े सुपरमार्केट स्टोर में साठ हजार रुपीस से लेके एक लाख रुपीस तक की सैलरी दी जाएगी। और अगर आपको मैनेजमेंट से रिलेटेड कोर्सेज करना है तो दोस्तों मैंने टॉप टेन मैनेजमेंट कोर्सेज के ऊपर भी डिटेल वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
सेवेंथ नंबर पर है सीनियर डिजिटल मार्केटर। दोस्तों, आज डिजिटल मार्केटिंग एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्स बन गया है और यहाँ पर कंपटीशन कम होने के वजह से आपको बड़ी ही आसानी से बड़ी-बड़ी कंपनीज में डिजिटल मार्केटर के पोस्ट पर जॉब मिल जाती है और साथ ही साथ वहां पर आपको सैलरी भी ज्यादा मिलती है, क्योंकि इस फील्ड में कंपटीशन कम होने के वजह से और मार्केट में डिमांड ज्यादा होने के वजह से आपको यहाँ पर हाई सैलरी पैकेज मिल जाती है। अगर आपको डिजिटल मार्केटर बनना है तो उसके लिए आपको ट्वेल्थ के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद डिजिटल मार्केटिंग का छह महीने से लेके एक साल का कोर्स करना होगा। ये कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपको छोटी-छोटी इंटर्नशिप्स करके एक अच्छा एक्सपीरियंस हासिल करना है। इसके बाद अगर आप किसी बड़ी कंपनी के अंदर सीनियर डिजिटल मार्केटर के पोस्ट पर जॉब हासिल कर लोगे तो दोस्तों आपको साठ हजार रुपीज से लेके एक लाख रुपीज तक की सैलरी पर मंथ दी जाएगी। डिजिटल मार्केटिंग के अंदर अलग-अलग प्रकार के जॉब एंड पोस्ट होते हैं, जिसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सिक्स नंबर पर है न्यूज एंकर। जी हाँ दोस्तों, न्यूज एंकर एक बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल और बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट जॉब है। ये जॉब जितना आसान दिख रहा है उतना है नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको लाइव स्ट्रीमिंग करनी पड़ती है, जिसके वजह से ये जॉब काफी ज्यादा जिम्मेदारी वाला होता है। इसलिए आपको पूरे होशो आवाज में इस जॉब पर काम करना होता है। ऐसे में आपको सैलरी भी बहुत ही ज्यादा अमाउंट में दी जाती है। दोस्तों, बड़े-बड़े न्यूज चैनल के अंदर जो एंकर्स काम करते हैं उनकी पर मंथ की सैलरी लगभग तीन लाख रुपीस से लेके पांच लाख रुपीस तक की होती है। जी हाँ दोस्तों, ये सैलरी पर मंथ की है, क्योंकि ये जॉब बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट होता है। अगर आपके माउथ से एक भी वर्ड गलत निकल गया तो दोस्तों आपको बहुत बड़े-बड़े प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, news anchor arts and commerce की स्ट्रीम के स्टूडेंट्स के लिए एक बेहतरीन करियर ऑप्शन साबित हो सकता है। फिफ्थ नंबर पर है इन्वेस्टमेंट बैंकर। दोस्तों, अगर आपको इन्वेस्टमेंट, ट्रेडिंग और बैंकिंग लाइन में इंटरेस्ट है तो दोस्तों इन्वेस्टमेंट बैंकर आपके लिए एक अच्छा करियर ऑप्शन साबित हो सकता है। इन्वेस्टमेंट बैंकर बनने के लिए आप ट्वेल्थ के बाद बीबीए इन इन्वेस्टमेंट बैंकिंग या फिर ग्रेजुएशन के बाद एमबीए इन इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का कोर्स करके इन्वेस्टमेंट बैंकर बन सकते हो। और इन्वेस्टमेंट बैंकर बन के आप जॉब तो कर सकते हो, साथ ही साथ आप अपना खुद का पर्सनल बिजनेस भी रन कर सकते हो। ऐसे में अगर आप किसी बैंक में इन्वेस्टमेंट बैंकर के पोस्ट पर जॉब हासिल कर लेते हो तो दोस्तों वहां पर आपको साठ हजार रुपीस से लेके एक लाख बीस हजार रुपीस तक की सैलरी पर मंथ दी जाती है। इन्वेस्टमेंट बैंकर कैसे बने और उसके क्या-क्या काम होते हैं, इसके बारे में मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
फोर्थ नंबर पर है आईटी मैनेजर या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपर। दोस्तों, आज टेक्नोलॉजी का दौर है, इंटरनेट का दौर है और आज हर एक कंपनी को आईटी मैनेजर और ढेर सारे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स की जरूरत पड़ रही है। और आज के समय में सॉफ्टवेयर डेवलपर की मार्केट में काफी ज्यादा डिमांड है, क्योंकि हर एक ऑफलाइन बिजनेस ऑनलाइन शिफ्ट हो रहा है और मार्केट में नए नए एप्लीकेशंस बनते जा रहे हैं। ऐसे में हर एक एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए सॉफ्टवेयर डेवलपर की जरूरत पड़ ही जाती है और आर्ट्स एंड Commerce का स्टूडेंट भी सॉफ्टवेयर डेवलपर बन सकता है, जिसके लिए आपको ट्वेल्थ के बाद बीसीए का कोर्स करना पड़ेगा। और अगर आपको एक आईटी मैनेजर बनना है तो दोस्तों आपको ग्रेजुएशन के बाद एमबीए इन आईटी मैनेजमेंट का कोर्स करना पड़ेगा। दोस्तों, ये काफी ज्यादा पॉपुलर जॉब है और अगर आप किसी भी बड़ी आईटी कंपनी के अंदर इन पोस्ट पर जॉब हासिल कर लेते हो और महज डेढ़ से दो साल का एक्सपीरियंस ले लेते हो तो दोस्तों आपको पर मंथ अस्सी हजार रुपए से लेके डेढ़ लाख रुपए तक की सैलरी इन पोस्ट पर मिल जाएगी। और बीसीए के टॉपिक पर मैंने फुल डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। थर्ड नंबर पर है कंपनी सेक्रेटरी। दोस्तों, हर एक कंपनी को गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो करना होता है और उसके हिसाब से चलना होता है। ऐसे में हर एक बड़ी कंपनी को कंपनी सेक्रेटरी की जरूरत पड़ जाती है, क्योंकि कंपनी सेक्रेटरी एक ऐसा पर्सन होता है जिसे गवर्नमेंट के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन का नॉलेज होता है और इस पर्सन को कंपनी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में संतुलन बनाए रखना होता है। और इसके साथ साथ कंपनी के अंदर जिन जिन लोगों ने बड़े अमाउंट का शेयर होल्ड करके रखा है उन सभी पर्सन के साथ मीटिंग लेने का काम और उनको कंपनी के अंदर क्या चल रहा है ये सारी चीजें बताने का काम कंपनी सेक्रेटरी ही करता है। कंपनी सेक्रेटरी बनने के लिए कई सारे एग्जाम्स को पास आउट करना होता है। इसकी एग्जाम काफी ज्यादा डिफिकल्ट होती है और कंपनी सेक्रेटरी की छोटे से छोटी कंपनी में सैलरी एक से दो लाख रुपीस तक की होती है। और अगर आप किसी बड़ी कंपनी के अंदर कंपनी सेक्रेटरी बन जाते हो तो दोस्तों आपको पर मंथ तीस लाख रुपीस से लेके पचास लाख रुपीस की सैलरी दी जाती है, क्योंकि कंपनी सेक्रेटरी की पोस्ट कंपनी में सबसे ऊंची पोस्ट होती है। सेकेंड नंबर पर है सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट। दोस्तों, चार्टर्ड अकाउंटेंट एक ऐसा पर्सन होता है जो फाइनेंशियल अकाउंट्स, फाइनेंशियल एक्टिविटीज या फिर उससे जुड़े सारे काम करता है, जैसे कि फाइनेंशियल एडवाइस देना, कंपनीज के आईटीआर फाइल करना, लोगों को टैक्स कैसे भरना है इसके बारे में बताना, बिजनेस अकाउंट और फाइनेंशियल से रिलेटेड सारे प्रकार की सर्विसेज देना एक सीए का काम होता है। एक सीए बनना काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, लेकिन कई सारे आर्ट्स एंड Commerce स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का सपना सीए बनने का होता है। और अगर आप कड़ी मेहनत करके चार्टर्ड अकाउंटेंसी यानी सीए का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो दोस्तों आप किसी कंपनी के अंदर जॉब तो कर सकते हो, लेकिन साथ-साथ आप अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो। और जॉब करके आप हर महीने की एक लाख रुपीस से लेके पांच लाख रुपीस तक की सैलरी भी ले सकते हो। और जॉब के साथ-साथ बिजनेस करके इससे डबल अमाउंट की कमाई आप हर महीना कर सकते हो। सीए कैसे बने, इस टॉपिक पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सेकेंड नंबर पर है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ। दोस्तों, सीईओ की पोस्ट कंपनी में सबसे उच्च स्तर की पोस्ट होती है। ये एक ऐसी पोस्ट होती है जिसके कंधों पर कंपनी या फिर ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े सभी कार्य की जिम्मेदारी होती है। यहाँ तक कि कंपनी की पूरी ग्रोथ इस पर्सन के हाथ में होती है या फिर इस पर निर्भर होती है। इससे आप अनुमान लगा सकते हो कि सीईओ की पोस्ट कितनी जिम्मेदारी वाली हो सकती है। सीईओ का काम क्या होता है, इस टॉपिक पर एक मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, क्योंकि एक कंपनी के अंदर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के कई सारे रोल होते हैं, जिसके वजह से मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया है। और अगर आपको भी किसी बड़ी कंपनी के अंदर सीईओ की पोस्ट हासिल करनी है तो दोस्तों आपको किसी भी स्ट्रीम से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना है और आपको किसी एक चीज में एक्सपर्ट बनना है, जैसे कि business management, engineering, finance, accounting या फिर किसी भी एक फील्ड में एक्सपर्ट बनना है। मतलब आपको उस फील्ड के बारे में फुल डिटेल्स में जानकारी होनी चाहिए। जो भी बड़ी बड़ी कंपनीज है जैसे कि गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, एप्पल, इन सारी कंपनीज के अंदर जो भी सीईओ होते हैं उनकी सैलरी जानकर आप शॉक हो जाओगे, क्योंकि इंटरनेट की सबसे बड़ी कंपनी गूगल, उसके जो सीईओ है सुंदर पिचाई, जिसकी पर मंथ की सैलरी ही 50 करोड़ रुपीस की है। तो सोचो अगर कोई कंपनी इतने बड़े अमाउंट की सैलरी किसी पर्सन को दे रही है तो वो कंपनी उस पर्सन से क्या एक्सपेक्ट करती होगी। खैर, इस टॉपिक पर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये है टॉप 10 हाई सैलरी देने वाले आर्ट्स एंड Commerce के स्टूडेंट्स के लिए बेहतरीन करियर ऑप्शंस या फिर बेहतरीन जॉब ऑप्शंस। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो आपका प्यार देने के लिए, और ऐसे वीडियोस हर रोज।